Hello everyone and welcome back to the channel. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में कि अगर किसी बंदे की कुछ पर्सनैलिटी है, अगर वो किसी एक ऐसी पोजीशन पे है जहाँ पे देख के बंदे बोले भाई वाह क्या बात है, तो उस बंदे के पास ये गाड़ी आपको देखने के लिए ज़रूर मिलेगी। ये एक मतलब ये लगा लो कि स्टेटस सिंबल है, गाड़ी नहीं है, एक स्टेटस सिंबल है गाड़ी कि अगर आप एक ऐसी पोजीशन पे हो, रेपुटेटिव पोजीशन पे हो, तो ये गाड़ी मतलब एक सिग्नेचर है उस चीज़ का कि भाई आपने लाइफ में मतलब ज़िंदगी में आपने कुछ अचीव किया है। तो ये है फॉर्च्यूनर। तो ये 4x4 automatic है और इसकी प्राइसिंग आपकी स्क्रीन में ब्लिंक कर रही है। ये एक्स शोरूम प्राइस है इसका, ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से 40 लाख के समथिंग एक्स शोरूम है। तो ये इसकी एक्स शोरूम प्राइस है। और भाई क्या ही फील है, अगर कोई ऐसा शौकीन है ना गाड़ियों का कि भाई हाँ भाई मुझे फोर व्हीलर से ही ट्रैवल करना पसंद है, फिर फोर व्हीलर मेरी पहली प्रेफरेंस रहती है, तो फॉर्च्यूनर उस बंदे का ड्रीम ज़रूर से होगा कि भाई कभी लाइफ में इतना कैपेबल हो बंदा है कि वो एक फॉर्च्यूनर ले पाए। तो ये हर किसी लड़के का ड्रीम होगा, या फिर कोई भी हो, लड़की हो लड़का हो, अगर ऐसा गाड़ियों का मतलब शौकीन बंदा है तो उसके पास एक ड्रीम ज़रूर होगा कि फॉर्च्यूनर हो उसकी। तो अभी हम बात करते हैं कि ये आपको ऑफ़र क्या क्या कर देता है। 4x4 automatic Fortuner ये वाला वेरिएंट आपको ऑफ़र क्या क्या कर देता है। और वैसे बताने की ज़रूरत तो है नहीं कि ये गाड़ी क्या है, कैसे है, क्यों है, तो बस हम आपको दिखा ही सकते हैं इस वीडियो में कि भाई क्या क्या चीज़ें आपको कैसे कैसे मिलती हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और आगे भी ज़रूर शेयर करना। अभी गाड़ी की चाबी से स्टार्ट कर लेते हैं।
तो अभी गाड़ी की चाबियों के बारे में बातचीत करें तो भाई ये देख लो, कुछ इस तरीके की आपको चाबियाँ मिलती हैं यहाँ पे। क्या मतलब ये ड्रीम की है, हर किसी की ड्रीम की है ये कि भाई ये चाबी हर किसी के पास हो। तो बस कभी कभी जब हाथ में ऐसे वीडियो बनाने का मौका मिलता है तो भाई फील नेक्स्ट लेवल आती है। तो ये है वो चाबी जहाँ पे आपको डोर्स को लॉक अनलॉक करने के लिए बटन है, और ये है वो हवाबाजी वाला फीचर। मतलब कहीं पे भी आप खड़े हो भाई, जिसने मतलब ये चीज़ ना देखी हो ना, उसके सामने बस आप इसे खोल दो, बंदे मुड़ मुड़ के देखते हैं कि भाई वाह ये ऐसे भी हो जाता है और ये बंद भी हो जाता है। तो ये बूट के लिए कंट्रोल यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो अभी एक सेकंड इसको रख लेते हैं साइड में। कीलेस एंट्री आपको ये ऑफर कर देती है, तो यहीं पर रख लेते हैं सिंपली। अभी ये सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे है इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, जिसे आप एक बार प्रेस कर देते हो तो स्टीयरिंग व्हील अपना अनलॉक हो जाता है। इंफोटेनमेंट सिस्टम ऑन हो जाता है यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हो टोयोटा लिख के आ चुका है। और यहाँ देखो भाई अब भी मिस हो जाती है चीज़, प्रॉपर फॉर्च्यूनर बन के आती है। मतलब welcome feature जो है बहुत गजब का है। एक सेकंड इसे बंद कर लेता हूँ, ये 2 2 2 2 करती रहेगी वरना। तो ये यहाँ पे ऑन हो जाता है और अभी इसे एक बार और प्रेस कर देते हैं तो ये देखो सामने कुछ इस तरीके से ग्लो करता है क्लस्टर। और एक सेकेंड इसकी स्पीड वगैरह कम कर लेते हैं।
तो ये है। और यहाँ पे देखो 6000 तक की आपको RPMs मिलती हैं, यहाँ पे 200 की टॉप स्पीड मिलती है। और ये थोड़ा ब्लू टिंट आपको दिख रही होगी इसके अंदर, ऐसे आपको आइडिया नहीं लग रहा होगा, बट जब रियल आंखों से देखोगे ना तो मतलब रिफ्लेक्ट होती है तो बहुत ज़्यादा प्रीमियम सी फील होती है। और इनके अंदर भी लाइट जल जाती है, तो ये रिफ्लेक्ट नहीं हो रही है, इसके अंदर लाइट है, बहुत एम्बियंस तरीके से ग्लो करती है। यहाँ पे टेम्परेचर और फ्यूल जो है ये सब कुछ एनालॉग है, मतलब क्लासी चीज़ों पे क्लासी टच ज़रूर से दिए हुए हैं। ऐसा नहीं है कि हाँ भी जैसे डिजिटल का ही ज़माना चल रहा है, सारी चीज़ डिजिटल दे दो, तो ये बहुत गजब के लगते हैं एनालॉग है, मतलब ये मेरे खुद की पर्सनल प्रेफरेंस है। यहाँ पे है अपने वाइपर्स के कंट्रोल लेफ्ट साइड में, राइट साइड में हेडलैम्प्स और इंडिकेटर्स के कंट्रोल जो कि ऑटोमेटिक आते हैं। और फिर आ जाती है इस गाड़ी के ये पैडल शिफ्टर्स, मतलब किसी किसी को पसंद भी होंगे, किसी किसी को नहीं भी होंगे पसंद, तो मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद है। मतलब कभी कभी आपका मन करे मैनुअल चलाने का तो कितना ही रैप करके गियर शिफ्टिंग करनी है, मतलब थोड़ा स्पोर्टीनेस की तरह चलाना हो तो आप कर सकते हो वो चीज़। आपको ऑटोमेटिक गियर पे मतलब ऐसे निर्भर होने की ज़रूरत नहीं है, आपका मन करे आप वैसे चलाओ। तो ये है यहाँ पे। और अभी स्टीयरिंग व्हील दिखाएं तो ये कुछ इस तरीके का मिलता है स्टीयरिंग व्हील। और भाई लिटरली यहाँ से बॉनेट क्लियर दिख रहा है और इस गाड़ी के अंदर बैठ के लिटरली लगता है कि यहाँ भाई किसी चीज़ के अंदर आप बैठे हो, तो वो फील आनी चाहिए भाई, वो फील ये गाड़ी आपको दिलाती है। तो अभी देखो स्टीयरिंग व्हील, ये मतलब एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा भाई, ये गाड़ी नहीं है, ये ना फीलिंग है, लिटरली फीलिंग है। किसी ना किसी का, हर किसी का, पैसे वाला हो, बहुत ज़्यादा पैसे वाला हो, या फिर थोड़ा ऐसा हो कि भाई हाँ भाई EMI पे अफोर्ड कर लूँगा, कैसा भी बंदा हो, मतलब ये हर बंदे का ड्रीम होता है। जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है वो भी ये चाहता है कि भाई एक Fortuner तो होनी चाहिए। तो ये एक स्टेटस सिंबल लगा लो, फीलिंग लगा लो, कुछ लगा लो, पर गाड़ी है बहुत ज़ोरदार, बहुत ज़बरदस्त। अभी पॉइंट पे आते हैं, हम अपने स्टीयरिंग व्हील पे आ जाते हैं। तो ये कुछ ऐसा मिलता है, स्टीयरिंग व्हील लेदर रैप्ड है और ऊपर की साइड से थोड़ा वुडन वर्क ये देखने के लिए मिलता है। मतलब फील काफ़ी अच्छी है स्टीयरिंग व्हील की, मतलब रिच फील होता है अगर आप ऐसे होल्ड वोल्ड करते हो तो। यहाँ पे इंफोटेनमेंट के कंट्रोल अपने यहाँ पे है MID के कंट्रोल, जैसे आप यहीं से देखो सारा कुछ यहीं से चेंज कर सकते हो इस बटन के थ्रू। तो यहाँ से आप अपनी इन्फॉर्मेशन वगैरह कर सकते हो। और यहाँ पे जो P लिखा हुआ आ रहा है तो इससे आपको पता चल जाएगा कि ये ऑटोमेटिक है। यहाँ पे पार्किंग पे अभी तो P आ रहा है। और जो क्रूज कंट्रोल है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। और उसकी एडजस्टमेंट की बात करें तो टिल्ट है एंड टेलीस्कोपिक भी है। तो ये तो बेसिक सी चीज़ें हैं, अब पर बताना फ़र्ज़ बनता है हमारा कि ये चीज़ें भी आपको इसमें मिल जाती हैं। डैशबोर्ड एक सेकंड दिखाता हूँ। ऊपर की साइड से जो हेडलाइनर आप देख रहे हो बेज मिलता है आपको प्रॉपर पूरा। यहाँ पे है लाइट, वैनिटी मिरर भी है, मतलब ये ऐसे बंद भी हो जाता है। तो यहाँ पे है सनग्लास होल्डर की प्लेसमेंट है, वाइट लाइट्स मिलती हैं केबिन के अंदर ये है। और यहाँ पे टिकट होल्डर की प्लेसमेंट भी है जो कि बाहर की साइड है, और अंदर की साइड यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर भी मिल जाता है लाइट के साथ। ऑटो डिमिंग IRVM मिलता है इसमें आपको, ये देख सकते हो आप। और ये पूरा ब्लैक इंटीरियर भाई, क्या गजब का लगता है, लिटरली क्या गजब का लगता है। मतलब ऐसा है कि बस डी पे डालो और करो, लंबे लंबे सफ़र पे निकलो, ऐसा कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। यहाँ पे JBL के स्पीकर लगे हुए हैं, मतलब JBL के स्पीकर लगे हुए हैं, पूरा म्यूजिक सिस्टम जो आता है JBL का आता है यहाँ पे। तो ये है। और यहाँ पे है अपना सेकेंडरी कंपार्टमेंट, और यहाँ पे है प्राइमरी ग्लो बॉक्स कुछ इस तरीके का। तो बाहर की प्रोफाइल की बात करेंगे जब इस गाड़ी की, तो आप ये चीज़ याद रखना कि इस गाड़ी के अंदर 1,25,000 के समथिंग की एसेसरीज लगी हुई हैं, वो भी आपको बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो में, बट अभी ये सारी चीज़ें आप याद रखना। तो यहाँ पे है क्लॉक जो कि आपको टोयोटा की ऑलमोस्ट सभी गाड़ियों में देखने के लिए मिलती है, ये अपना क्लासी टच है इनका। यहाँ पे है टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम जो कि एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ आता है, फिजिकल नॉब्स मिल जाते हैं जो कि एक प्लस पॉइंट है। यहाँ पे पैसेंजर एयरबैग रिमाइंडर है, डुअल जोन AC है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के पूरा सिस्टम यहाँ पे है। यहाँ पे है अपना 12 का चार्जिंग सॉकेट, USB के लिए पोर्ट, वेंटिलेटेड सीट्स मिलती हैं आगे वाली दोनों। यहाँ पे है DAC। तो आपको सिंपल समझा देता हूँ, अगर आप किसी भी हिल से नीचे की साइड डिक्लाइन कर रहे हो तो आपको ऐसा नहीं है कि ब्रेक पे पैर रखने की ज़रूरत है फिर कुछ करने की ज़रूरत है, आप इस पे से सिंपली करके अपने एक स्पीड सेट कर सकते हो, तो गाड़ी अपने आप ही ब्रेकिंग करेगी और अपने आप ही धीरे धीरे चलती रहेगी एक कांस्टेंट स्पीड पे, तो आपको कुछ भी करने की उसमें ज़रूरत नहीं है।
और यहाँ पे है H2, H4 और L4, मतलब आपको किस तरीके से 4x4 करनी है गाड़ी के साथ, तो वो सिस्टम आपको यहाँ पे मिल जाता है। और यहाँ पे है फ़ोन वगैरह रखने के लिए थोड़ी स्पेस, और यहाँ पे है दो कप होल्डर्स जिन्हें आप यूज़ करने पे यूज़ कर सकते हो, वरना आप पूरा पैनल क्लीन रख सकते हो इस तरीके से। यहाँ पे है ऑटोमेटिक गियर लीवर जो कि यहाँ पे अपने दिख जाते हैं आपको सिंबल्स P, R, N, D और S। और यहाँ पे है इको, नॉर्मल और स्पोर्ट्स की बटन। यहाँ पे है आइडल स्टार्ट स्टॉप वाली बटन, डिफरेंशियल लॉक्स की बटन, ट्रैक्शन कंट्रोल की बटन, और काफ़ी बड़ा सा ग्लो बॉक्स, मतलब ग्लो बॉक्स नहीं सॉरी आर्म रेस्ट, और स्पेस क्या मतलब ये लगा रहा हूँ बकेट है पूरी यहाँ पे, और यूज़ कर सकते हो, इतनी बढ़िया तरीके से स्पेस दी हुई है। काफ़ी बड़ा सा आर्मरेस्ट यहाँ पे मिलता है, लेदर में मिलता है पूरा। ये हैंड ब्रेक का जो है सिस्टम स्टिचिंग वगैरह आप देख सकते हो, प्रॉपर क्रोम की टिप है इसके ऊपर। और ये कुछ इस तरीके की मिलती हैं ब्लैक लेदर सीट्स, इन पर वाइट स्टिचिंग मिलती है। और ये पोस्टिंग वगैरह आप देख सकते हो, आई क्या गजब की लगती है ये। तो यहाँ से इतना ही कुछ था। नीचे की साइड अपना दो पैडल्स मिलते हैं एक्सेलरेशन और ब्रेक के लिए, क्योंकि ये ऑटोमेटिक वेरिएंट है तो क्लच का कोई काम नहीं है इसके अंदर। और यहाँ पे डेड पेडल भी आपको मिल जाता है। और इधर की side engine start stop button है, कप होल्डर की प्लेसमेंट है, फ्रंट पार्किंग सेंसर से रिलेटेड बटन है, और यहाँ से अपना बूट वगैरह भी आप खोल सकते हो। और यहाँ पे है बोनट खोलने के लिए लीवर और फ्यूल लिड खोलने के लिए लीवर। और अभी ये सीट ऑलमोस्ट मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्टेड है। और अभी चलते हैं पीछे और पीछे स्पेस वगैरह दिखाते हैं, उससे पहले डोर पैनल दिखा देता हूँ आपको। और अभी ये देखो आप डोर पैनल इसका, मतलब लेदर ही लेदर प्रॉपर, ये पूरा सॉफ्ट टच है, आपको ऐसा लग रहा है प्लास्टिक के साथ मैच है तो ये प्लास्टिक है, ये देखो ऐसे
आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा, आपको ऐसा लग रहा है प्लास्टिक का, बट ये लेदर है भाई, बहुत सॉफ्ट है एकदम। ये पूरा सॉफ्ट है यहाँ से यहाँ तक। वाइट स्टिचिंग मिलती है इसके ऊपर भी, सिल्वर हाईलाइट्स है। लेजेंडर में यहाँ पे एम्बिएंट लाइट भी आती है, बट वो उसके अंदर नहीं है। क्रोम डोर लेवर है, चारों पावर विंडोज़ हैं जो कि ऑटोमेटिक अप डाउन है, मतलब वन टच अप डाउन है। यहाँ पे डोर्स के लॉक हैं, विंडोज़ के लॉक हैं, ORVMs के लॉक यहाँ पे हैं। ट्विटर्स की प्लेसमेंट है, पूरा सिस्टम JBL का है, तो हर जगह आपको JBL की एम्बॉसिंग देखने के लिए मिलेगी। स्पीकर की प्लेसमेंट बहुत है, थोड़ी स्पेस वगैरह है, और उसका प्लेट्स वगैरह I think accessories का पार्ट है। नीचे भाई फुट रेस्ट, ये आपको ज़रूर लगवाने पड़ेगा, आप यहाँ से लगवाओ कहीं से लगवाओ, ये आपको चाहिएगा ही। तो ये, और यहाँ पे एक चीज़ और ये मिलती है इलेक्ट्रिकली एडजस्टेड ड्राइवर सीट जो कि वेंटिलेटेड है। ये आगे वाली दोनों सीट वेंटिलेटेड मिलती हैं, तो इन्हें आप ये बड़े आराम से कर सकते हो, तो बहुत कन्वीनियंट हो जाता है। और ये जो फुट रेस्ट मतलब ये मैटिंग वगैरह देख रहे हो, एसेसरीज़ का ही पार्ट है। तो अभी चलते हैं पीछे, और अभी पीछे की स्पेस वगैरह आपको चेकआउट करा देते हैं। एक सेकेंड से कर लेते हैं ऊपर, सिंपल। तो उससे पहले ये देख लो डोर पैनल वगैरह यहाँ पे, ये भी प्रॉपर पूरा लेदर ही लेदर मिलता है यहाँ पे। और फॉर्च्यूनर मतलब ब्रांडिंग करने का तरीका बहुत बढ़िया, मतलब एक तरीके से सोबर लगा मुझे, बढ़िया भी नहीं सोबर लगा। मतलब ऐसा हर जगह पे ऐसा नहीं कर रहा है फॉर्च्यूनर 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 फॉर्च्यूनर, बस छोटी छोटी जगह हो, जैसे यहाँ पे फॉर्च्यूनर लिखा हुआ है देखो, तो मतलब दरवाज़ा खुलेगा कोई देखेगा तो, मतलब ब्रांडिंग करने का तरीका एक थम्स अप। यहाँ पे वही सेम क्रोम डोर लेवर, यहाँ पे पावर विंडो जो कि वन टच अप डाउन में, लेदर स्टिच वगैरह सारा कुछ वही सारा चीज़, बोतल होल्डर, थोड़ी स्पेस, स्पीकर की प्लेसमेंट, और यहाँ पे इसका प्लेट्स मिलते हैं जो कि इल्यूमिनेटेड हैं, आपको देखी गया होगा ये है। और अभी आपको दिखाते हैं स्पेस। तो वैसे बात तो नहीं करनी चाहिए स्पेस वगैरह की, बट फिर भी आपको बता देता हूँ, 5'9 मेरी हाइट है और भाई स्पेस की बात कर रहा हूँ मैं इस गाड़ी के अंदर, जिसके अंदर स्पेस की कोई कमी है नहीं वैसे। तो 5'9 मेरी हाइट है और ये देख सकते हो आप हेड रूम, लेग रूम सब कुछ बहुत गजब का है। पूरे पैर स्ट्रेच आउट कर लेता हूँ, काफ़ी अच्छा स्पेस बनता है यहाँ पे। लेदर सीट्स हैं तो किसी भी चीज़ को टच करने का जो फील है बहुत प्रीमियम है, बहुत ज़्यादा। 12 का चार्जिंग सॉकेट है, यहाँ पे हुक्स मिल जाते हैं आपको दोनों ही सीट्स पे, कुछ सामान आपको हैंग करना होता है यहाँ पे कर सकते हो। दोनों सीट्स पे पॉकेट्स मिल जाती हैं और यहाँ पे मिनिमल सा हम्प है। तो और ये भाई एक ऐसी पर्सनैलिटी वाले बंदों के लिए गाड़ियाँ, कोई उसे ऐसे भर के तो चलाएगा नहीं पहली बात। तो ये प्रीमियम क्लास में चलती हैं गाड़ियाँ, तो यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा एक बंदा आपको दिखेगा, दो बंदे आपको दिखेंगे मोस्टली, आपने देखा होगा। और पीछे से कुछ ऐसा दिखता है डैशबोर्ड का व्यू। यहाँ पे है एसी के कंट्रोल्स और वाइट लाइट्स यहाँ आपको ऑफर होती हैं पीछे वाली रो के लिए भी, और रूफ माउंटेड एसी वेंट्स मिलते हैं, वो ऐसा कुछ नहीं है कि यहाँ पे है वहाँ पे है, रूफ माउंटेड और इतने इफेक्टिव हैं, बहुत चिल्ड कर देते हैं गाड़ी को तुरंत से। यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 और 8 ग्रैब हैंडल मिलते हैं भाई। और यहाँ पे कोट वगैरह टांगने के लिए हुक्स भी आपको मिल जाते हैं दोनों ही साइड, और ये इजी फोल्ड भी हो जाते हैं कुछ इस तरीके से। तो ऐसा ज़रूरत नहीं है कि मतलब जो एकदम से स्ट्रेट रहते हैं ना वो वाला सीन ही नहीं है यहाँ पे।
1 2 3 4 5 6 7, 7 एडजस्टेड हेड रेस्ट है गाड़ी के अंदर। और ये है इसका arm rest, in the case अगर कोई नहीं बैठा है तो आप ये यूज़ कर सकते हो। और कुछ इस तरीके से मिलते हैं आपको ये कप होल्डर्स, सिंपल। और ये कर दो बंद। मतलब ब्लैक कैबिन की भाई जो फील है ना वो बहुत प्यारी है। अब वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी वरना आपको बताता बहुत कुछ मैं अभी इसके बारे में। और पीछे जाने के लिए आपको सिंपली इसे करना है और आप पीछे जा सकते हो। और पीछे वाली रो का आपको पता ही भाई, सफिशिएंसी स्पेस आपको यहाँ पे भी मिल जाती है। तो मैं पीछे जाऊँगा नहीं क्योंकि ये गाड़ी किसी की डिलीवरी की है और ऐसे गंदी नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी, तो ज़्यादा छेड़छाड़ सही नहीं है। तो ये पूरा सीन है। और अभी बात करते हैं गाड़ी की बाहर की प्रोफाइल की, फ्रंट प्रोफाइल से कि आपको ऑफर क्या क्या कर देती है। तो अभी इस हाईवे के जहाज़ की बात करें, जहाज़ ही बोलना पड़ेगा भाई, ये वीडियो में छोटी लगती है गाड़ी ना। अगर आप ये सोचते हो भाई हाँ उसने फॉर्च्यूनर ले ली, फॉर्च्यूनर ले ली, भाई कह ही देता है बंदा, पर लिटरली जब आंखों के सामने आके देखते हैं ना क्या ही बड़ी लगती है, कितनी ही बड़ी लगती है ये भाई, गजब की लगती है। इसकी डायमेंशंस आपकी स्क्रीन पर ब्लिंक कर दूंगा, देख लेना आप कितनी लंबी ऊंची चौड़ी है ये। और भाई क्या मैसिव लगती है भाई, भगवान इतने पैसे दे जल्दी से फॉर्च्यूनर ले लें हम। तो बस एक ड्रीम है भाई, मजाक मत उड़ाना बस इस चीज़ पे। तो ये है कुछ। और अभी फ्रंट प्रोफाइल में हम देखो तो DRLs वगैरह हैं। मतलब यार पर्सनली बताऊँ एक चीज़ तो लेजेंडर से ज़्यादा मस्त लगती है ये वाली। मतलब कभी भी दिन में ऐसा नहीं है कि ये जल रही हैं, तो ये जो जलती रहती है ना क्या ही गजब की, मतलब पूरा ईगल जैसी फील देती है। और भाई रुतबा तो इस गाड़ी का है ही मार्केट में। तो ये है सामने से वाइट लाइट आपको ऑफर करते हैं ये। यहाँ पे है LED base अपना फॉग लैंप्स, फ्रंट में दो पार्किंग सेंसर्स भी हैं। यहाँ है अपने इंडिकेटर्स, नीचे की साइड काफ़ी बड़ी सी ग्रिल मिलती है और काफ़ी बड़ा सा लोगो भी मिलता है। फॉर्च्यूनर देखो किस तरीके से लिखा हुआ है। नीचे साइड स्किड प्लेट्स वगैरह है, नंबर प्लेट की प्लेसमेंट है। और भाई क्या गजब की है यार ये, ओहो the Fortuner है, फॉर्च्यूनर नहीं है, the Fortuner है, तो सही है। क्लैडिंग वगैरह है, मैट अपना ये है, फुट रेस्ट है और काफ़ी बड़ी बड़ी सी बिडिंग्स मिलती हैं, वो भी दिखाता हूँ। यहाँ पे ब्रिजस्टोन के टायर्स मिलते हैं जो कि 265 60 R18 की प्रोफाइल साथ कुछ ऐसे आते हैं। और ये भाई गन मेटल में है और क्या गजब लग रहे हैं, मतलब ऐसा क्या बताऊँ यार, थोड़ा प्लेटिनियम, थोड़ा कुछ वैसा सा सिल्वर सिल्वर से ऐसा फील अजीब सी, मतलब शाइनी है, बट ये गन मेटल में है। आगे पीछे डिस्क ब्रेक्स मिलती हैं और बहुत सॉलिड। तो ये है मड फ्लैप्स। और ये देखो यहाँ पे फॉर्च्यूनर यहाँ पे भी लिखा हुआ मिलता है आपको, पीछे भी डिस्क ब्रेक्स मिलती हैं। और इसकी प्रोफाइल भाई, इसकी प्रोफाइल ये जो लाइन जाती है ना किसी को भी दीवाना बना देगी। ये हैं बॉडी कलर्ड ORVMs कुछ इस तरीके के इंडिकेटर्स के साथ। ऊपर की साइड रूफ रेल्स भी हैं इसमें। और ऊपर तक तो मेरी नज़रें भी नहीं जा रही भाई, कैमरे से दिखाना पड़ेगा आपको। ऊपर की साइड एक साथ पर एंटीना भी है, काफ़ी बड़ा सा स्पॉइलर है, स्टॉप लैंप है, वॉशर, डिफॉगर, वाइपर, सारी चीज़ें मिलती हैं इसमें आपको। और ये देखो तो टोयोटा को पता था भाई कि ये बॉडी लैंग्वेज बहुत ज़्यादा प्रीमियम बना दिया उन्होंने, और जल्दी से मतलब बंदे इसको ऐसे यूज टू मतलब कुछ और बना देते तो फिर जैसा भी फेस लिफ्ट आया उसी के दौरान लाइट्स वगैरह चेंज हुई हैं, तो पता लग गया था टोयोटा वालों को ना कि हाँ भाई अगर कुछ चेंज कर दिया और लोगों को पसंद नहीं आया तो गाड़ी की प्रोफाइल ख़राब हो जाएगी, तो इसलिए ज़्यादा छेड़छाड़ इसके साथ नहीं करी है। जो मतलब थोड़ी सी फ्रेशनेस चाहिए थी बस उसी पे ध्यान दिया है, तो मेरे हिसाब से सही भी किया। पीछे की साइड 4 पार्किंग सेंसर्स हैं, 1 2 3, चौथा वहाँ पे रिफ्लेक्टर्स की प्लेसमेंट, ये पूरा मतलब स्कर्ट प्लेट वैसे मिलता है, और ये एसेसरीज़ का पार्ट है। फॉर्च्यूनर यहाँ पे भी लिखा हुआ मिलता है। और यहाँ है रिवर्स कैमरा, सिग्मा 4 की बैजिंग, सिग्मा 4 से ही पता चलेगा आपको कि ये 4x4 है, और व्हील से भी पता चल जाएगा। तो 4x2 के अंदर दूसरे आते हैं, वो दिखाता हूँ कैसे आते हैं। यहाँ से डलेगा गाड़ी में diesel, और इतना क्रोम वर्क आप देख रहे हो सब ये एसेसरीज़ का पार्ट है यहाँ पे। और एक सेकंड, और हाँ ये बताना भूल गया भाई, यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर्स भी हैं यहाँ पे भी, और को पैसेंजर साइड भी, तो कीलेस एंट्री का आपको पूरा पूरा फ़ायदा मिलता है। यहाँ से खोलते हैं गाड़ी का बोनेट, और अब इसकी इंजन प्रोफाइल और दिखा देते हैं आपको कि कैसी मिलती है इंजन प्रोफाइल। और एक बार और देख लो भाई, और ये शीशा वगैरह जो आप देख रहे हो ना, ये सारा कुछ एसेसरीज़ का पार्ट है। एक सेकंड, इसके आप और खोल लेते हैं, फिर मिलते हैं। तो अभी इस जहाज़ जैसी गाड़ी के इंजन की बात करें तो जितनी बड़ी गाड़ी है उतना ही बड़ा इंजन भी होना चाहिए, ताकि लैगी फील ना हो और एकदम रॉकेट की तरह भागे। तो फिर यहाँ पे टोयोटा आपको प्रोवाइड कराती है ये 2755 सीसी का 4 सिलेंडर diesel इंजन, जो कि 201 bhp develop करता है और 500 Nm का टॉर्क, और 8 की माइलेज कंपनी क्लेम करती है। मान के चलो देखो 80 लीटर के फ्यूल टैंक से, और इतने बड़े इंजन पे माइलेज जो बंदे लेते हैं वो माइलेज तो देखते नहीं पहली बात। और फिर भी अगर कोई है इंटरेस्टेड तो मेरे हिसाब से 8-10 का निकाल के दे देगी ईजिली, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और हम इसे एक सेकंड बंद कर लेते हैं, फिर मिलते हैं दोबारा से। तो ये थी आपके सामने Fortuner 4x4 automatic. और अगर मेरे पास पैसे हों तो भाई फॉर्च्यूनर के अंदर ये वाला वेरिएंट प्रेफरेंस रहेगी, क्योंकि मतलब बीच का सा लगा लो इसे। एक तो 4x4 है, फिर इससे ऊपर लीजेंडर आती है 4x2 4x4, वो यार मतलब थोड़ा कॉस्मेटिक वगैरह का चेंज है, बाकी फिर महंगी बहुत हो जाती है। तो अगर आप अल्ट्रा लेवल के रिच हो तो भाई आप वो लो, वरना काम ये भी वही कर देगी। फॉर्च्यूनर तो फॉर्च्यूनर ही है भाई। तो ये थी आपके सामने फॉर्च्यूनर। कैसी लगी वीडियो बताना कमेंट्स में, अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। अगर आप गाड़ी के दीवाने हो तो फिर तो फैला ही देना वीडियो को। और हम फिर मिलते हैं इस वीडियो में, बाय बाय।